नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विनोद। स्वागत है आप सभी का Vinnovative चैनल में। तो दोस्तों, अगर आप हर महीने 210 रुपए जमा करेंगे तो 60 साल के बाद सरकार आपको 5000 रुपए महीने की पेंशन देगी। और दोस्तों, अगर आप रिटायरमेंट के बाद यानी अपने बुढ़ापे में भी नियमित आय प्राप्त करना चाहते हैं तो यह स्कीम आपके लिए बेहतरीन साबित होगी। सरकार की इस स्कीम में मात्र 210 रुपए महीना जमा करके आप रिटायरमेंट के बाद 5000 रुपए प्रति माह की जो पेंशन है वो प्राप्त कर सकते हैं। और इस स्कीम का नाम है अटल पेंशन योजना। इस स्कीम में अगर आप 18 साल की उम्र में जुड़ते हैं और हर महीने 210 रुपए जमा करते हैं तो 60 साल की उम्र के बाद आपको हर महीने 5000 रुपए मिलेंगे। और अटल पेंशन योजना के तहत किसी भी व्यक्ति को 1000 रुपए से 5000 रुपए तक की पेंशन हर महीने मिल सकती है। हालांकि प्रति महीने जमा किए जाने वाली रकम व्यक्ति के उम्र पर भी निर्भर करती है। आप जितनी कम उम्र में इस योजना में निवेश की शुरुआत करेंगे, आपकी किश्त भी उतनी ही कम होगी और उम्र के साथ ही इस किश्त भी, इसकी किश्त भी बढ़ती जाती है। हम आपको बता दें कि प्रति महीने अगर आप 1000 रुपये की पेंशन प्राप्त करने के लिए आपको अपनी उम्र के हिसाब से बयालीस रुपये से लेकर दो सौ इक्यानवे रुपये प्रति माह जमा करवाना पड़ सकता है। अगर किश्त देने वाले किसी व्यक्ति की किसी कारणवश मृत्यु हो जाती है तो उसके नॉमिनी को एक लाख सत्तर हजार रुपये भी मिलते हैं। अगर आप हर महीने दो हजार रुपये की पेंशन पाना चाहते हैं तो आपको हर महीने चौरासी रुपये से लेकर पाँच सौ बयासी रुपये तक की किश्त देनी होगी और आपकी मासिक किश्त आपकी उम्र पर भी निर्भर करती है। अगर इस दौरान व्यक्ति और उसकी पत्नी की मृत्यु हो जाती है तो उसके नॉमिनी को तीन लाख चालीस हजार रुपये एकमुश्त मिल जाएंगे। अगर आप हर महीने पाँच रुपए की पेंशन पाना चाहते हैं तो आपको दो सौ दस रुपए से लेकर चौदह सौ चौवन रुपए तक जमा करने पड़ सकते हैं। अगर इस दौरान व्यक्ति और उसकी पत्नी की मृत्यु हो जाती है तो उसके नॉमिनी को आठ लाख पचास हजार रुपए की एक मुश्त रकम मिलेगी। अटल पेंशन योजना के तहत सिर्फ जीते जी ही नहीं बल्कि मौत के बाद भी परिवार को मदद मिलती है। अगर 60 साल से पहले ही योजना से जुड़े किसी व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है तो फिर उसकी पत्नी इस योजना में पैसे जमा करना जारी कर सकती है और 60 साल के बाद हर महीने पेंशन पा सकती है। दूसरा ऑप्शन आपके पास यह है कि उस व्यक्ति की पत्नी अपने पति के मौत के बाद एक मुश्त रकम का दावा कर सकती है। अगर पत्नी की भी मौत हो जाती है तो एक मुश्त रकम उसके नॉमिनी को दे दी जाती है। सरकार द्वारा शुरू की गई यह स्कीम समाज के कमजोर वर्ग के लिए है ताकि 60 साल के बाद उन्हें आर्थिक परेशानियों का सामना ना करना पड़े। इस योजना में 18 से 40 साल तक की उम्र के लोग जुड़ सकते हैं और इस योजना में कम से कम आपको 20 साल का निवेश करना पड़ेगा। इस योजना से जुड़ने के लिए बैंक में आपका एक सेविंग अकाउंट होना चाहिए और एक आधार कार्ड होना बहुत ही ज़रूरी है। तो दोस्तों, अटल पेंशन योजना एक बहुत ही अच्छी योजना है और आप इसे किसी भी बैंक में ओपन कर सकते हैं। वहां पर उस बैंक में आपका अकाउंट होना चाहिए, एक सेविंग अकाउंट होना चाहिए और आप हर महीने थोड़ा-थोड़ा जमा करके अपने, जब आप 60 साल के हो जाएंगे उसके बाद आप अभी से सुनिश्चित कर सकते हैं कि 60 साल के बाद मुझे एक पर्टिकुलर पेंशन मिलती रहे। और ये उन लोगों के लिए बहुत ही अच्छी है जिनकी पेंशन नहीं है, जो गवर्नमेंट जॉब में नहीं है, जो प्राइवेट जॉब में है या जो एक बहुत ही मिडिल क्लास फैमिली में आते हैं, लोअर मिडिल क्लास फैमिली में आते हैं, उनके लिए ये स्कीम बहुत ही अच्छी है। आप छोटा-छोटा पैसा जमा करके एक पेंशन के लिए हकदार है और किसी वजह से मृत्यु हो जाती है जमा करने वाले को, को तो उसकी वाइफ को ये पूरा पैसा मिलता है। अगर उसकी भी मृत्यु हो जाती है तो उसको नॉमिनी को ये पैसा मिलता है। तो दोस्तों, कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। दूसरे लोगों तक ये वीडियो शेयर करना ना भूलिए, जिससे दूसरे लोगों को भी इस बारे में इंफॉर्मेशन मिल सके। इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर ज़रूर कीजिए। अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और घंटी ज़रूर दबाइए। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।